हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आप लिखा हुआ देख सकते हैं जो मैंने यहाँ पे लिखा है, क्या लिखा है? एक व्यक्ति और इतने सारे खुलासे। जी हाँ दोस्तों, वो कहता है ना कि किसी की एक कमज़ोर नब्ज पकड़ लो, सारे राज वो खुद उगल देता है। वही कुछ ऐसा हुआ है आज जो मैं आपको बताने वाला हूं उस मैटर के अंदर कि एक व्यक्ति और इतने सारे खुलासे। भाई अगर ये जो सिस्टम ऐसे ही चलता रहा ना तो भाई मैं सही बता रहा हूँ, विद्यार्थियों का कुछ नहीं होने वाला है। भाई तुम अपना कोई प्राइवेट धंधा देख लो, सीधी सी बात है। बात कड़वी आपको लग रही होगी लेकिन सच है। अगर यही पैटर्न चलता रहा तो आखिर में यही करना पड़ेगा कि प्राइवेट धंधा ही देखना पड़ेगा आपको, प्राइवेट को काम करना पड़ेगा, कोई दुकान वुकान खोल लो अपनी, कम से कम जीवन याचिका तो जाहिर कर लो कि जीवन यापन तो अपना कर सकते हो, अपने परिवार का पेट तो भर लो कम से कम। क्योंकि यार सुधरने का कोई नाम ही नहीं ले रहा है, किसी को कुछ, किसी कुछ पड़ी नहीं है, सब अपने अपने काम में मस्त हुए पड़े हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि क्या हुआ है आज का पूरा अपडेट। और अपडेट जानने से पहले चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। इस चैनल पे ना आपको ऑथेंटिक अपडेट मिलता है भाई, चाहे आप कहीं भी जाके वेरीफाई कर लेना। इस चैनल पे मिलने वाला अपडेट आपको बिल्कुल ऑथेंटिक होता है और बहुत जल्द अपने क्लासेस भी स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो ये महाशय देख रहे हो आप, जिनकी तस्वीर आपको दिखाई दे रही है, इसका नाम है हनुमान, ठीक है, इसका नाम है हनुमान मीणा, जो कि रहने वाला है अलीगढ़ टोंक का। इसके खिलाफ तीन मामले दर्ज हैं और ये खुद जो महानुभाव है वो निलंबित सरकारी कर्मचारी है। जी हाँ दोस्तों, निलंबित सरकारी कर्मचारी ये रह चुका है। सरकारी कर्मचारी था तब भी इसके ऊपर केस लगा था रिश्वत धोखाधड़ी का, उस टाइम इसको निलंबित कर दिया गया। और अब भी इसने रास्ता सही नहीं चुना, अब भी इसने रास्ता चुना पेपर लीक का। भर्ती परीक्षाओं में इस पर डमी विद्यार्थी बिठाने का आरोप है और इसने पांच साल में सात परीक्षाओं में सोलह डमी अभ्यर्थी बिठाए हैं। और अब जितने भी डमी अभ्यर्थी बैठे हैं ना, उनकी भी कुर्की तैयार है, वो भी अब जेल में जाने वाले हैं, वो भी गिरफ्तार होंगे। कौन कौन सी भर्तियां थी देखो, इसने लगभग सात परीक्षाओं के अंदर बिठाए थे अभ्यर्थी, जिसके अंदर एसआई भर्ती परीक्षा दो हज़ार इक्कीस थी, vanrakshak bharti 2022, लैब असिस्टेंट 2019, जेवीवीएनएल हेल्पर भर्ती परीक्षा 2019, पटवारी भर्ती परीक्षा 2021। इसके अंदर इसने जो है बंदे बिठाए डमी, और राशि कितनी ली देखो, जो एसआई थी सब इंस्पेक्टर की, उसमें इसने राशि ली पंद्रह लाख रुपए एक बंदे से। और चिंता मत करो बेटा, तुम्हारा भी नाम है यहाँ पे, जो जो डमी अभ्यर्थी बैठे थे ना उसका यहाँ पे बाकायदा नाम है, और उसका नाम जिसका जिसका नाम है उसको चुन चुन के गिरफ्तार किया जाएगा, बचेंगे नहीं वो। वो सोच रहे हैं ना कि हाँ हम तो सब इंस्पेक्टर बन गए, हम तो छाती चौड़ी करके घूम लेंगे, छोड़ो थानेदार बन गए जी। ना ना ना, अब जिस वर्दी का तुमने ख्वाब देखा था ना, वही वर्दी वाले तुम्हारे पटे फेरेंगे, फिर देखना तुम क्या होता है तुम्हारा असर। चेतन सिंह महारथी कहाँ से है? अब चेतन सिंह मूल अभ्यर्थी था, इसकी जगह डमी अभ्यर्थी बैठा सुरेश बिश्नोई, जयपुर केंद्र के अंदर, रुपए दिए पंद्रह लाख। अब सवाल ये है कि ये सुरेश भाई साहब जेल में जाएगा या चेतन भाई साहब? तो मैं आपको बता दूं ये दोनों ही जाएंगे, सीधी सी बात है। क्यों? इसने भी तो इसका सहारा लिया और इसने इसके लिए काम किया, ठीक है। ये ये महानुभाव तो हो ही चुके हैं गिरफ्तार, लेकिन अब इन्होंने सारा कुछ उगल दिया तो ये वाले जो महानुभाव है ना वो भी गिरफ्तार होने वाले हैं। नरेंद्र सिंह मीणा था, उसकी जगह मोहनलाल मन्ना बड़ा बाड़मेर का बंदा बैठा पंद्रह लाख रुपए में। सियाराम मीणा की जगह नारायण चौधरी बैठा, वो भी पंद्रह लाख में उदयपुर सेंटर में। वहीं अगर अपने बात करें फॉरेस्ट गार्ड यानी कि vanrakshak भर्ती की, उसमें नरेश मीणा की जगह राकेश बिश्नोई बैठा सांचौर से टोंक सेंटर के अंदर सात लाख रुपए में। सुरज्ञान मीणा की जगह ये भी सात लाख में। इस तरह से यहाँ पे उन अभ्यर्थियों के नाम है जो ओरिजिनल में जाने वाले थे, और यहाँ पे उन अभ्यर्थियों का नाम है जो डमी अभ्यर्थी बनकर के आगे उनकी जगह पेपर देने के लिए गए थे। अब रही बात फंसने की, ये दोनों के दोनों ही फंसेंगे। मूल अभ्यर्थी है उस पर भी कार्रवाई की जाएगी क्योंकि उसने कानून का उल्लंघन किया है, और जो डमी अभ्यर्थी है उस पर तो ऑब्वियस सी बात है कार्रवाई की ही जाएगी, ठीक है। और जितने इन्होंने कमाए हैं ना डबल निकाल लेंगे फाइन लगा लगा के, ठीक है, क्योंकि ये महाशय जो है ना इसने सारा कुछ उगल दिया है। अब अब सौ से अधिक लोगों को लगवा चुका है नौकरी, अपने छोटे भाई को बनवा चुका है एलडीसी। बताओ, अपने छोटे भाई को एलडीसी बना दिया और सौ से ज़्यादा लोगों को नौकरी भी इसने लगवा दी। अब जितने भी लोगों को नौकरी मिली थी टाटा बाय बाय है उनकी। तो ऐसा करना ही क्यों है यार, तुम साला पढ़ लो ना थोड़ा बहुत। अगर तुम्हारी पढ़ने की औकात नहीं है, अगर तुम्हारी मेहनत करने की औकात नहीं है, क्या घंटा उखाड़ोगे तुम नौकरी में? जो एक जीके की किताब नहीं पढ़ सकता वो सब इंस्पेक्टर लग के क्या खाक अपराध को कंट्रोल करेगा? मतलब समझ से बाहर हो रखा है यार। एक सब इंस्पेक्टर के लिए तुम पंद्रह लाख रुपए दे रहे हो, शर्म आती है तुम लोगों को भाई। जब तक सख्त से सख्त कानून नहीं बनेगा ना, कानून ऐसा बनना चाहिए यार कि आगे अगर किसी के दिमाग में भी ख्याल आए ना पेपर लीक का, तो रोंगटे उसके खड़े हो जाएं सात पुश्तों के उसके, ऐसा कानून बने। इनके लिए मजाक हो रखा है यार। कोई भी पेपर ले लो, लीक करा देंगे, पंद्रह लाख रुपए ले आइयो, तेरे को थानेदार बना देंगे। बाद में शक्ल आ जाती है ऐसे खट्टी लस्सी का जैसा मुंह करके, ये देखो महानुभाव शक्ल लेके खड़ा है यहाँ पे। ऐसे चलता रहना भाई, कुछ नहीं होना यार, छोड़ दो नौकरी की तैयारी, बात खत्म, नहीं होना नौकरी, भूल जाओ कि तुम्हें नौकरी मिल पाएगी, ऐसे चलता रहा तो। एक पेपर होता है, पचास बंदे उसके पीछे दिखते हैं हमारे को, पचास बंदे उसके पीछे खड़े नजर आते हैं, ये सारे जी ये डमी हैं, इन्होंने पेपर लीक कर दिया, ये नकल मराते हैं, ये गिरोह के बंदे हैं, बात खत्म, भर्ती वहां दबगी, tata bye bye good bye. बच्चे बेचारे इंतजार करते रहेंगे, रिजल्ट आएगा, पेपर होगा, रिजल्ट आएगा, पेपर होएगा, सब शांत। इसे अच्छा वो सुखी है जो दुकान पे लगा हुआ है, कपड़े की दुकान पे लगा हुआ है, कम से कम छह सात हजार रुपये लेके तो आता है घर में, और अपनी मेहनत की खाता है। अगला सुबह जाता है, शाम को अपने पूरा काम करके पूरे दिन मेहनत करके फिर लेके आता है दो रुपये घर में।
पता नहीं आजकल क्यों हर बंदे को यार शॉर्टकट चाहिए। हर बंदे को यूं है कि बस पंद्रह मिनट में बीस लाख रुपए कैसे कमा सकता हूँ। ऐसे नहीं कमाए जाते पैसे, मेहनत करनी पड़ती है। अंदर अपने गट्स होने चाहिए, जुनून होना चाहिए, जज्बा होना चाहिए कुछ करने का, तब नौकरी मिलती है। पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख में बनेंगे थानेदार। अब बन जाना तुम थानेदार, बैठे रहना पिछवाड़ा सेक के जेल में, और घर वाले भी दुखी होंगे। और देखो घर वाले डबल दुखी होंगे। पहले खुश हुए, मारो छोरो थानेदार लाग गयो जी, मारो छोरो थानेदार लाग गयो, मिठाइयाँ बांटेंगे। अब पता लगा कि वो तो जेल के अंदर बैठ गया। फिर घर वालों पे क्या गुजरती है वो कभी सोचा तुम लोगों ने? मुंह चक्के हमें एलडीसी बना दो जी, हमें सब इंस्पेक्टर बना दो जी, हमें डीसी बना दो जी, हमें डीएसपी बना दो जी। पढ़ने जीके के दो पन्ने नहीं है, पढ़ने मैथ के सवाल दो करने नहीं है, इनको बना दो यहाँ पे थानेदार। इनकी ना कोई औकात नहीं होती यार, इनकी कोई औकात नहीं होती है। ये बंदे हमेशा गवार ही रहेंगे। तो आपको लगता है जो डमी अभ्यर्थी है वो अगर सब इंस्पेक्टर लग भी गया तो कोई ज़्यादा उखाड़ नहीं पाएगा। वो वो वही होंगे जो दस साल बाद में खबर आएगी भाई ये रिश्वत लेता हुआ पकड़ा गया, इसको गिरफ्तार किया गया, इसको नौकरी सस्पेंड किया गया, लाइन हाजिर किया गया। ये वही बंदे होते हैं जिन्होंने कुछ करना जरा है नहीं। जो बंदा पेपर में शॉर्टकट अगर सोच रहा है तो वो नौकरी में भी शॉर्टकट ही देखेगा। वो सोचेगा कि यार तनख्वाह से तो गुजारा होता नहीं है, क्यों ना मैं बीस लाख रुपए ले लूँ एक केस को दबाने में, क्यों ना मैं चालीस लाख रुपए ले लूँ एक केस को दबाने में। शर्म आनी चाहिए यार तुम लोगों को। कोई भी भर्ती उठा के देख लो यार, कोई भी, मतलब देख के ना दिमाग खराब हो जाता है। कोई भी एक सिंगल भर्ती उठा लो, उसमें ये आता है पेपर लीक हो गया, रिजल्ट ये हो गया, वो दफा हो गया, वो फलाना दिमका ये हो गया, कुएं में गिर गया फलाना ये वो सब, सारे दिन बस सपाटेबाजी। देखो दोस्तों, जो भी विद्यार्थी वीडियो देख रहा है ना, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, एक बात कान खोल के सुन लेना, बेरोजगार रह जाना लेकिन गलत कदमों पे चल के नौकरी मत लेना। अपने आप से ना नजरें नहीं मिला पाओगे तुम। कहीं तुम्हें लग रहा है ना कि तुम गलत नौकरी लेकर के तुम लोग बन जाओगे एस एच ओ थाने के, तो उसमें कोई फायदा नहीं है। अगर तुम मेहनत करके अगर कांस्टेबल भी लग गए ना, छाती चौड़ी करके कह सकते हो कि मेहनत से लगे हैं भाई, किसी का दबदबा नहीं है। अच्छा ये बात तो कल को लगता है मान लो एक बंदा थानेदार लग गया, जिस बंदे ने उसको लगाया डमी बन के, उसके एहसान के नीचे वो जिंदगी भर रहेगा। वो उसको कहेगा अरे ज़्यादा ना बोला है, मेरे को पता है मैंने ही तो तेरा पेपर कराया था, आया बड़ा शहंशाह बनने वाला। तो ऐसा काम करना ही क्यों है? और बेरोजगारी मैं हर बार कहता हूँ तुम्हारे दिमाग में है, देश में नहीं है। ये बात सोच करके देखना, ये बात मैं फ्लो में नहीं बोल रहा हूँ। और तुम लोगों से ज़्यादा एक्सपीरियंस है मुझे, इतना और बता देता हूँ। तुम लोगों ने सिर्फ कोचिंग सेंटर और घर ही देखा है, मैंने हर चीज़ को फेस किया हुआ है। तो बेरोजगारी तुम्हारे दिमाग में, अगर तुम ठान लो ना, कहीं बेरोजगारी नहीं है। एग्जाम्पल दे देता हूँ, तुमको जीके अच्छा आता है, किसी भी इंस्टीट्यूट में जाके जीके पढ़ा लो पार्ट टाइम, चार से पाँच हज़ार रुपये महीने के कमा सकते हो। बेरोजगारी कहाँ गई? हाँ, अगर वो बात अलग है, अगर तुम्हें लगता है ना कि चार से पाँच हज़ार वाला तो बेरोजगारी है, कम से कम लाख डेढ़ लाख डेढ़ लाख तो महीने के होने ही चाहिए, वो तुम्हारे दिमाग का कीड़ा है, उसका कोई इलाज नहीं हो सकता। जिसकी जेब में अगर दो रुपये भी आ रहे हैं ना मेहनत की कमाई के, वो बेरोजगार नहीं है। That's it, and this is a right fact and true fact.
मैं बात करता हूँ बिल्कुल फैक्ट की, और मेरा खून खोलता है ऐसे बंदों को देख के। ये जो शक्ल सी बना के खड़े हो जाते हैं ना अखबार में आगे फोटो लेके कि मैं ही हूँ जी वो जिसने पंद्रह लाख में पेपर कराया था। दिमाग खराब होता है, खून खोलता है। पता नहीं कितने बेचारे विद्यार्थियों की उम्मीदें तोड़ते हैं। पता है विद्यार्थी किस हालत में पढ़ते हैं, रूम लेते हैं, कोचिंग की फीस भरते हैं, किस हालत में। किसी का खेत गिरवी रखा हुआ है, किसी के माँ के गहने गिरवी रखे हुए हैं, किसी की ज़मीन गिरवी रखी हुई है। किसी को ये बात सताती है कि अगर इस बार मेरा नहीं हुआ तो आगे बापू फीस नहीं भरेगा, मेरे को खेत में काम करना पड़ेगा। कितने सपने जुड़े होते हैं और सारी खुशियों पानी फिर जाता है, एक कोई महानुभाव आके खड़ा हो जाता है शक्ल लेके। ऐसा नहीं चलेगा, दैट्स इट. और गवर्नमेंट को इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। अकेले अखबारों में छापने से कुछ नहीं होगा कि हम प्रशासन को ये देंगे। तो भाई सिंपल सी बात ये है यार, ठीक है, कोई शॉर्टकट नहीं अपनाना, मेहनत करो, अगर होती है तो, नहीं होती तो नौकरी की तैयारी छोड़ दो, सिंपल सी बात यही है, ठीक है। कम से कम इज्जत तो बची रहेगी तुम्हारी और तुम्हारे माँ बाप की, तुम्हारे परिवार की, तुम्हारे खानदान की। कम से कम यूँ तो नहीं होगा कि तुम्हें पुलिस वाले उठा के बाद में लेके जाएंगे, तुम्हारे ऊपर मुकदमे चलेंगे, ज़िंदगी तुम्हारी बर्बाद हो जाएगी। इससे अच्छा तो तुम बेरोजगार रह लो, बेटर है। ये तुम्हारे मन का वहम है कि बेरोजगार रहेंगे तो दुनिया ताने देगी। अरे दुनिया, दुनिया की टेंशन छोड़ो यार, कौन बेरोजगार रहता है? आपको लगता है कोई बेरोजगार? कोई ना कोई तो काम मिल ही जाता है, कोई ना कोई तो काम सिंगल एक ऐसा काम मिल ही जाता है। पैसे की परवाह छोड़ो, किसी में कम मिलते हैं, किसी में ज़्यादा मिलते हैं, पर काम तो मिल जाता है ना यार। कभी भी गैरकानूनी काम नहीं करना दोस्तों। नौकरी मिलती है नहीं मिलती है कोई दिक्कत नहीं है, हार नहीं माननी है। जब तक तुम्हारा, देखो यार, जब तक तुम्हारे माँ बाप का सीना चौड़ा है ना, तब तक तुम हारे हुए इंसान नहीं हो, सिंपल सी बात है। जिस दिन तुमने शर्म से उनकी गर्दन से उनका सर झुका दिया, समझ लो तुम ज़िंदगी की जंग से हार चुके हो। ये बात मेरी याद रखना, ठीक है ना। तो कमेंट में मुझसे प्रॉमिस करो कि कभी तुम गलत काम नहीं करोगे, चाहे तुम्हें नौकरी मिले चाहे तुम्हें नहीं मिले, लेकिन कभी भी गैरकानूनी कदम नहीं उठाओगे। ये मुझे कमेंट में तुम्हारे से प्रॉमिस चाहिए, ठीक है। चाहे मेरे भाई हो छोटे, चाहे बड़े भाई हो, चाहे बहनें छोटी हो, चाहे बड़ी बहनें हो, जो भी वीडियो देख रहा है, प्रॉमिस करो कि तुम गलत काम नहीं करोगे। और ये भी प्रॉमिस करो कि कोई गलत काम करने तुम्हें सलाह दे रहा है तो उसको भी तुम समझाओगे, उसको रोकोगे, तब जा करके ये अपना सपना साकार होगा। अकेले हम यूँ सोचना कि गवर्नमेंट कुछ कर दे, गवर्नमेंट के भरोसे मत बैठो। अकेली गवर्नमेंट कुछ नहीं कर पाती जब तक उसको पब्लिक का सपोर्ट नहीं मिलता। हमारा भी कुछ फर्ज बनता है, हमारा भी कुछ दायित्व बनता है इन चीज़ों को रोकने का। अकेला गवर्नमेंट के ऊपर थोप करके हम लोग चैन की नींद नहीं सो सकते हैं। और जब तक हम लोग जागरूक नहीं होंगे, ये लोग सुधरने वाले नहीं हैं, पेपर लीक करने वाले। तो इस बात का ध्यान रखो दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जितनी मैंने बातें बताई आपको समझ में आ गई होगी। और अगर यार आपका अभी भी खून नहीं खोला है ना, तो सिंपल सी बात है, आप विद्यार्थी हो ही नहीं, आप उस फेज़ की मेहनत कर ही नहीं रहे हो, सिंपल सी बात है।
ठीक है दोस्तों, तो ये था आज का अपडेट। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना यार, शेयर का मेरे को ना बोलना ना पड़े, शेयर सभी लोगों ने दबा के कर दिया करो, इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं ये। बाकी whatsapp group से जुड़ना है आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो, बेझिझक कभी मैसेज करो, अपना भाई समझो, कभी मैसेज करो, चौबीस इंटू सात आपके लिए अवेलेबल हूँ। और बस आपका प्यार और सपोर्ट चाहिए, आगे अपने और भी मेहनत करते रहेंगे। और आपको जो भी क्लासेस चाहिए मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दिया करो, आपके लिए आपका भाई हाजिर है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।